हेलो लवली चिल्ड्रंस, मुझे उम्मीद है आप ठीक होंगे और अच्छी तरह से पढ़ भी रहे होंगे। तो आज हम करने वाले हैं class 4th का लिविंग साइंस बुक है और इसका पब्लिशर रत्ना सागर है। तो आज हम चैप्टर नंबर 3 के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और चैप्टर का पूरा इंट्रोडक्शन आपको पहले ही यूट्यूब पर अपलोड करके दे दिया गया है। ईच एंड एवरी वर्ड मैंने बहुत ही क्लियरली समझाया है, पढ़ाया है। तो वीडियो आप इस चैप्टर की ज़रूर देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। So now you can see यहाँ पर हमारे पास है फर्स्ट क्वेश्चन जो कि है tick the correct answers. So the first question is to avoid tripping over scattered toys. अब हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि मतलब टू अवॉइड, हम इस चीज़ से बचें। किस चीज़ से बचना है? ट्रिपिंग ओवर स्कैटर्ड टॉयज़, मतलब फैले हुए जो खिलौने होंगे उनके ऊपर कहीं हम लड़खड़ा कर गिर गए तो अब उस चीज़ों को अवॉइड करने के लिए, टू अवॉइड, उसको अवॉइड करने के लिए क्या करेंगे? सो, इसका आंसर है ए, जो कि है do not leave your toys lying on the floor. तो अपने फ्लोर पर, अपने घर में फ्लोर पर उनको ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए। फ्लोर, फ्लोर, फ्लोर पर मतलब लाइंग का मतलब है ऐसे ही पड़े हुए छोड़ दिए, do not leave, उनको छोड़ना नहीं है ऐसे ही फ्लोर पर। तो उनको सही से उठाकर अलम-, अलमारी में रखो या फिर कहीं एक जगह पर कोने में किसी भी टब वगैरह के अंदर आप रख सकते हैं। Second one, one must not wear these clothes in the kitchen. अब किचन में हमें not wear नहीं पहनने चाहिए, मस्ट not wear बिल्कुल भी नहीं पहनने चाहिए। किस तरह के कपड़े नहीं पहनने चाहिए? तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन आ जाता है बी, जो कि है सिंथेटिक। सिंथेटिक क्लोथ्स जो होते हैं वो हमें बिल्कुल भी नहीं पहनने चाहिए, क्योंकि सिंथेटिक कपड़ा जो होता है वो फटाक से आग पकड़ लेता है, एक सेकंड भी नहीं लगती है और वो बहुत बुरी तरह से जल जाता है और जलने के साथ साथ वो हमारी बॉडी से चिपक भी जाता है। लेकिन जैसे अगर कॉटन का कपड़ा जलेगा तो वो हमारी बॉडी से नहीं चिपकेगा, वुलन कपड़ा जलेगा तो उसको जलने में थोड़ा टाइम लगेगा, पर कपड़े तो हैं ही हैं, जल जाएंगे। पर सिंथेटिक क्लोथ जो है वो बिल्कुल भी नहीं पहनने चाहिए किचन में, तो ख़ास तौर से नहीं पहनने चाहिए, क्योंकि जल जाता है तो जलने पर सिंथेटिक के अंदर ये प्लास्टिक किसी फॉर्म में चेंज हो जाता है और हमारी बॉडी से चिपक सकता है, और चिपक जाएगा तो हमारी खाल वगैरह फट भी सकती है, बिल्कुल जो है खाल को ले जाता है उठा करके, इसीलिए। अब क्वेश्चन नंबर 3 है स्टे अवे फ्रॉम, किस चीज़ से हमें दूर रहना है? क्या हमें टेबल फैन से दूर रहना है, या राइट से, या टॉयज से?
तो भाई देखो, राइड्स का मतलब तो ये हुआ कि हम लोग जैसे साइकिल चलाते हैं या कहीं झूला झूलते हैं तो दे आर कॉल्ड राइड्स. खिलौने वगैरह से आप खेलते ही हो, लेकिन जो टेबल फ़ैन हुआ, क्योंकि वो स्पीड में घूमता है, आपको टेबल फ़ैन से बच के रहना है, क्योंकि बच्चे का गलती से अगर हाथ टेबल फ़ैन के अंदर उनकी ब्लेड से लग गया तो इंजरी हो सकती है। तो अभी फोर्थ वन है, यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। Apply a paste of baking soda. तो क्या बोला गया, अप्लाई का मतलब लगाना है। क्या लगाना है आपने? बेकिंग सोडा लगाना है, बेकिंग सोडा का पेस्ट आपने लगाना है, या फिर और आप कह सकते हैं कि कोल्ड क्रीम लगानी है ऑन द अफेक्टेड एरिया. किस चीज़ से, किस चीज़ का अफेक्टेड एरिया होगा? Affected part, we can say part और एरिया इफ. तो कब लगाएंगे हम बेकिंग सोडा और या फिर कोल्ड क्रीम हम कब लगाएंगे? जब हमें कोई भी कीड़ा मकोड़ा काट लेता है। तो इसका मैं आपको एक और ट्रीटमेंट बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा कारगर होगा। तो अगर हड्डी टूट जाती है तो आपको देखो डॉक्टर को तुरंत दिखाना होगा, और अगर कट लग जाता है तो वहाँ पर हमें बैंडेज लगानी होती है। लेकिन अगर हमें कोई कीड़ा मकोड़ा काट लेता है तो हम वहाँ पर बेकिंग सोडा लगाएंगे, क्योंकि जब कीड़ा काटता है तो हमारे को कीड़ा जो होता है वो एसिड जनरेट कर देता है, हमारी बॉडी के अंदर इंसर्ट कर देता है। अब वहाँ पर हम बेकिंग सोडा लगाएंगे तो बेकिंग सोडा क्या होता है, वो बेस होता है, तो बेस और एसिड मिलकर न्यूट्रल हो जाता है। तो उससे क्या होगा, कीड़े का जो असर, कीड़े के जहर का जो असर होता है वो कम हो जाता है। अब जैसे बहुत पुरानी बात हो गई है, तो मैं जब छोटा था तो मेरे क्या किया, एक मधुमक्खी ने काट लिया। और मधुमक्खी ने जब काटा तो आप जानते हो कि कितना दर्द करती है मधुमक्खी काटने पर जो होता है। तो, तो मैंने क्या किया, मेरे दादाजी ने मुझे बताया था कि आप वहाँ पर क्या करो, पेट्रोल होता है ना, पेट्रोल को एक कॉटन में लेकर और वहाँ लगा लो, दो मिनट में ही सही हो जाता है। तो पेट्रोल हो या डीज़ल होगा, तो दोनों में से कोई भी हुआ, गांव में होता है डीज़ल, लेकिन हमारे शहरों में तो भाई पेट्रोल होता है, तो दोनों में से दोनों ही ठीक है। तो आप थोड़ा सा कॉटन में लेकर पेट्रोल को तुरंत आप लगा लोगे, एकदम से सही हो जाएगा। चलो अब है fifth, to reach for something placed high. अगर हमें पहुंचना होता है जो कि कुछ भी चीज़ें अगर बहुत ऊंचे तरीके, ऊंचे जगह पर रखी होती है तो क्या करना होगा? क्या हम रस्सी से चढ़ेंगे वहाँ पर? बिल्कुल भी नहीं। क्या हम लकड़ियों की मदद से चढ़ेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तो हमें इस्तेमाल करना होगा लैडर, यानी कि सीढ़ियाँ। तो सीढ़ियों से हम चढ़ सकते हैं। अब हमारे पास फिफ्थ को ये बी पार्ट है। बी पार्ट में हमारे पास मैच द कॉलम्स पूछा गया है। तो यहाँ पर फ्लोर को किससे मैच करना है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है, यूज़ अ स्विमिंग ट्यूब है, और एंटीसेप्टिक लोशन है, और बर्न है, चल जाता है। तो, तो इसको पढ़िएगा, आपको आ जाएगा कौन कौन सा हमें मार्क करना है।
अब फर्स्ट वाले को देखते हैं, apply an antiseptic cream on the affected area. हम एंटीसेप्टिक क्रीम कब लगाते हैं? तो हम एंटीसेप्टिक क्रीम तब लगाते हैं जब हमें कहीं पर भी जल जाता है या जलन हो रही होती है। अब सेकेंड है must be kept dry to prevent slipping on them. तो ऐसी कौन सी चीज़ होगी जो हमें जो है सूखी सूखी रखनी है? कैप्ट ड्राई, कैप का मतलब कीप की सेकेंड फॉर्म हो हो जाती है कैप्ट, तो हमें सूखा रखना है और स्लिपिंग होने से बचना है। तो किस चीज़ को हमें सूखा रखना होगा? फ्लोर को हमें सूखा कर रखना होगा। Should be handled carefully, कौन सी ऐसी चीज़ें होंगी जो हमें बड़ी सावधानी से उन पर उनको यूज़ करना होगा? तो वो हो जाती है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज, यानी कि जो भी बिजली की चीज़ें होती हैं वो बड़े ही ध्यान से हमें यूज़ करनी होती है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी करंट लग गया तो बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से हमें चोट लग सकती है। If you are not an expert swimmer, अगर आप अच्छे तैराक नहीं हो, अच्छी तरह से तैर नहीं पाते हो, तो आपको क्या करना होगा? आप स्विमिंग ट्यूब लेकर के स्विमिंग पूल में उतर सकते हो, या स्विमिंग पूल हुआ तो स्विमिंग पूल हुआ, या फिर जैसे कई लोग होते हैं रिवर में तैरते हैं, तो स्विमिंग पूल में भी जो है एक्सीडेंट होने का ख़तरा रहता है, तो पैर वगैरह स्लिप हो जाता है स्विमिंग पूल के अंदर, तो भी हमें स्विमिंग ट्यूब का इस्तेमाल करना चाहिए। Must be use to clean cuts, तो क्या चीज़ से हम लोग जो है कट्स को साफ़ करेंगे? वो होगा एंटीसेप्टिक लोशन, जो आप जानते ही हो बीटाडीन वगैरह आते हैं, तो उससे जैसे लाइक डिटॉल होता है, तो डिटॉल से हम किसी भी कट्स को पहले साफ़ करेंगे और फिर वहाँ पर हम लोग दवाई लगाएंगे, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है ना, जब कट जाता है तो वहाँ बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, तो उनको साफ़ करना होता है। अब पार्ट नंबर सी है जिसमें कि हमें शॉर्ट आंसर्स पूछे गए हैं। तो when do accidents happen in school, school में एक्सीडेंट कब होता है, किस वजह से होता है, तो वो हम देखेंगे। पेज नंबर 25 ओपन करिए, तो पेज नंबर 25 पर आप देखेंगे कि स्कूल में एक्सीडेंट कब होता है। तो ये है in school accidents can happen when children run and push each other. School में एक्सीडेंट तब होता है जब कोई भी बच्चा भाग रहा होता है और वो किसी दूसरे बच्चे को ईच अदर मतलब एक दूसरे को धक्का लगा रहे होते हैं, तो स्कूल में एक्सीडेंट होने का खतरा रहता है। यानी एक्सीडेंट is like चोट लग जाना, कोई इंजरी हो जाना, वो एक्सीडेंट होता है।
अब है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू, जो कि है what precaution what precaution should you take to avoid accidental consumption of poisonous chemical. आप किस तरह से जहरीले जहरीले केमिकल से आप बच सकते हो। ये एक्सीडेंटल कंजप्शन मतलब हुआ कि अचानक से गलती से जो है हम उसको कंज्यूम कहीं कर जाए, अगर हमारे पेट में चला गया तो हम क्या करेंगे। तो इसका आंसर होगा पेज नंबर ट्वेंटी फाइव पर ही है। तो आते हैं पेज नंबर ट्वेंटी फाइव पर और देखिए कि हम किस तरह से बच सकते हैं accidental consumption of poisonous chemicals से। तो पॉइजनस केमिकल्स से हम कैसे बचेंगे, मतलब उनको क्या करना होगा। Poisonous chemical should be properly labelled, उनको हमें सही से लेबल करना होगा, यानी कि उन पर नाम लिखना होगा कि किस चीज़ के लिए वो है। कहीं शीशी में रखा है और किसी भी बोतल में रखा है और उसको हम समझ गए कि वो दवाई है वगैरह कुछ, तो उस पर हमें नाम लिख कर रखना होगा कि वो क्या चीज़ है। And kept away from eatables, खाने की चीज़ों से उसको हमें दूर रखना होगा। ओके, तो इस तरह से हम जो है पॉइजनस केमिकल्स से बच सकते हैं, उनको दूर रखेंगे। जैसे आ, हम लोग किचन में रखते हैं जनरली, कई लोग होते हैं किचन में हार वो रखते हैं, आ, जो हिट होता है कॉकरोच मारने वाला, तो उसको दूर रखना चाहिए, क्योंकि उसमें से ड्रॉपलेट्स वगैरह अगर एक भी ड्रॉपलेट खाने में गिर गई तो बहुत ज़्यादा जो है प्रॉब्लम हो सकती है। तो अब है question number three, what is first aid. First aid क्या होता है? फर्स्ट एड वो ट्रीटमेंट होता है जो कि किसी को भी सबसे पहले दिया जाता है। तो first aid is the medical help given to an injured और sick person before proper medical aid arrive. तो फर्स्ट एड वो मेडिकल हेल्प होती है जो कि किसी को भी, किसी भी इंजर्ड पर्सन को, यानी कि किसी भी ऐसे इंसान को जिसके चोट लग गई हो या फिर किसी भी ऐसे पर्सन को जो कि बीमार हो, तो उसको हमें सबसे पहले वो मेडिकल हेल्प देनी होती है। और जिससे उससे पहले कि जो भी एंबुलेंस वगैरह होती है, जैसे मेडिकल एड अराइव का मतलब हुआ कि कोई भी एंबुलेंस वगैरह आए उससे पहले हम लोग उसको मेडिकल हेल्प दें, मतलब उसका ट्रीटमेंट, मतलब हम लोग उसकी हेल्प पहले से ही करें। खून निकल रहा है तो उसको रोकने की कोशिश करें, और कहीं भी अगर बीमार जैसे लाइक बुखार उखार है तो उसको हम लोग पहले से ही थोड़ा बहुत पैरासीटामोल वगैरह वो हम दें। तो this is this is called first aid.
तो अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर है, जो कि है write about two common emergencies when you need first aid. दो ऐसी कॉमन इमरजेंसीज हमको लिखनी है। कॉमन इमरजेंसी मतलब होता ही रहता है, हाल फिलहाल ही कहीं भी हम, हमको देखने को मिल जाता है। तो हम फर्स्ट एड का इस्तेमाल, देखो फर्स्ट एड का इस्तेमाल तो जनरली छोटी मोटी चोट वगैरह में होता है, लेकिन अगर ज़्यादा बड़ी चोट लग जाती है तो हमें तो भाई तुरंत हॉस्पिटल ही भागना होता है। तो फर्स्ट एड जो है कॉमन इमरजेंसीज़ की बात कर रहे हैं, तो कॉमन इमरजेंसीज़ कौन सी हुई यहाँ पर आ, आप देखिए कॉमन इमरजेंसी है। तो common emergencies that need first aid are, तो माइनर कट्स, छोटा मोटा कट लग गया तो हम लोग जो है उसमें फर्स्ट एड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इस बच्चे के घुटने में लग गई है तो वो ये क्या कर रहे हैं, इस पर बैंडेज वगैरह लगा रहे हैं, पट्टी लगा रहे हैं, तो इस काम में फर्स्ट एड जो है काम आ सकता है। फेंटिंग यानी कि अगर किसी बच्चे को बेहोशी हो गई, चक्कर वगैरह आ गए, तो उसमें हम कर सकते हैं। हमें तो जनरली दो ही लिखने हैं, क्वेश्चन में बोला गया है। कोई कीड़ा काट ले तो आपने जानते ही हैं बेकिंग सोडा लगाना है वहाँ पर, जो बेकिंग सोडा आपको किचन में भी देखने को मिल जाएगा, किचन के अंदर होता है। और कोई अगर सांप काट लेता है या फिर अगर कहीं जल जाता है तो अगर सांप काट ले तो भाई कोई मतलब क्या ही कह सकते हैं, सांप काट लेगा तो, तो वहाँ पर क्या करना है, अगर जहाँ पे सांप काटता है उससे ऊपर वाले एरिया में टाइट तरीके से बांध देना चाहिए, जिससे कि आ, वो जो जहर होगा सांप का वो हमारी बॉडी में नहीं ट्रांसफ़र हो। अब हम क्वेश्चन नंबर डी करने वाले हैं। तो आंसर these questions है, तो इसमें थोड़े से बड़े आंसर्स होंगे। तो what precaution should you take to avoid accidents at school. School में कोई भी किसी भी तरह का एक्सीडेंट होगा उससे हम किस तरह से बच सकते हैं, कैसे उसको हम अवॉइड कर सकते हैं। तो पेज नंबर 25 को ओपन करते हैं और पेज नंबर 25 पर देखते हैं। तो इसका छोटा सा आंसर है, इजी आंसर है, do not rush up और डाउन द स्टेयर्स. हमें जो है वहाँ पर भीड़ नहीं लगानी है और अप और डाउन मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से नहीं भागना है सीढ़ियों पे। You may fall, और हम क्या हो सकता है, हम गिर सकते हैं और हमारे चोट लग सकती है या फिर किसी दूसरे के भी चोट लग सकती है। तो इसलिए जो है हमें ये काम तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जनरली सीढ़ियों पर ही बच्चों को चोट लगती है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे भागते हैं तो एक दूसरे से टकरा जाते हैं। अब है यहाँ पर second, as a pedestrian what will you do to avoid getting hurt on the road. अब रोड पर कोई भी चोट वगैरह लगे, कोई एक्सीडेंट वगैरह हो जाए, उससे हम लोग किस तरह से बच सकते हैं। तो इससे हम कैसे बचेंगे, देखिए हमें फुटपाथ पर चलना चाहिए, हमें फुटपाथ पर चलना चाहिए। फुटपाथ क्या होता है? ये लोगों के चलने के लिए जगह बना रखी होती है। रोड का तो अपना ऐसा है कि गाड़ियाँ चलेंगी वहाँ पर, तो फुटपाथ जो होता है वहाँ पर जो ह्यूमंस होते हैं या मतलब मान लीजिए जैसे पैदल चल रहे हैं तो फुटपाथ पर चलना चाहिए, लेकिन अगर किसी व्हीकल से चल रहे हैं तो हमें फुटपाथ पर नहीं आना चाहिए अपने व्हीकल्स को लेकर। तो फुटपाथ पर हमें चलना चाहिए जिससे कि हम लोग गाड़ी वगैरह से टकराने से बच सकते हैं। और हमें रोड को ज़ेबरा क्रॉसिंग से क्रॉस करना चाहिए। ये ज़ेबरा क्रॉसिंग है, ये वाइट वाली पट्टियाँ बनी होती हैं, क्योंकि ये रूल होता है कि गाड़ियाँ इससे पीछे ही रुकेंगी, तो आप जब रोड क्रॉस करोगे तो ये खाली रहेगा। Look to your right and then to your left. तो सबसे पहले राइट में देखो, लेफ्ट में देखो। अब ऐसा नहीं कि गाड़ी अगर इधर से ही आ रही है तो आपको उधर ही देखना है, दोनों तरफ देखें, क्योंकि आप तो जानते ही हो इंडिया का हाल, आगे पीछे जैसे मर्जी रॉन्ग साइड भी लोग आ जाते हैं कई बारी। तो हमें लेफ़्ट और राइट दोनों तरफ ही देखना चाहिए। और उसके बाद हमें फिर जब ट्रैफिक सिग्नल ऑफ हो जाता है, यानी कि रेड लाइट हो जाती है, तब हमें रोड क्रॉस करनी चाहिए। और थर्ड है यहाँ पर do not rush, यानी कि भीड़ नहीं लगानी चाहिए, धक्का मुक्की नहीं करनी चाहिए। स्टार्ट आउट इन टाइम, तो हमें वहाँ पर जो है टाइम से ही निकलना चाहिए कि हाँ भाई अब रेड लाइट हो गई है, अब चलो। तो ये था इसका कंप्लीट आंसर कि हम लोग किस तरह से रोड पर सेफ्टी मेजर्स यानी कि सेफ्टी जो है अपना सकते हैं। अब यहाँ पर अपना है थर्ड क्वेश्चन है, how will you find, sorry, how will you help a person who has bleeding wound. अगर किसी के घाव है और उसमें से खून निकल रहा है तो हम उस पर्सन की हेल्प किस तरह से करेंगे। तो ये पेज नंबर 27 पर हमें आंसर मिलने वाला है। तो पेज नंबर 27 पर ये रहा answer. If there is a bleeding wound, अगर किसी भी, if there is a bleeding from the cut, अगर किसी भी कट से या फिर किसी भी वाउंड से, यानी अब ब्लीडिंग फ्रॉम द कट या फिर bleeding from the wound, you can write wound here कि वाउंड बोला है तो वही है, वाउंड का मतलब घाव होता है, छिल, छिल जाए वगैरह, तो इसलिए हमने यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं। If there is a bleeding from the cut, तो कट से अगर ब्लीडिंग हो रही है तो सबसे पहले क्या करना है, ट्राई टू स्टॉप it, सबसे पहले उसको रोकने की कोशिश करो। किस तरह से, by tying a bandage. Tying का मतलब बांधो, तो वहाँ पर हम लोग बैंडेज बांधेंगे उस कट पे और खून को रोकने की कोशिश करेंगे। और कोई भी उस पर मधुमक्खी वगैरह, कोई भी मिट्टी वगैरह उस पर ना लगे, इस चीज़ इसका भी हम लोग ध्यान रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर अब पढ़ते हैं, dirt and flies should not be allowed to sit. उस पर कोई भी डर्ट आकर के ना बैठ जाए या फिर कोई मधुमक्खी वगैरह आकर के ना बैठ जाए उस घाव के ऊपर, क्योंकि उससे क्या हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है। कोई कीड़ा मकोड़ा होता है ना, वो बैक्टीरिया वगैरह दुनिया भर के लेके उड़ता है और घाव पर बैठेगा तो और ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाएगा। तो पट्टी लगाने के बाद में, बैंडेज लगाने के बाद में उसको क्या करना है, डॉक्टर के पास लेकर जाना है अगर कुछ ज़्यादा ही बड़ी चोट लगी है और आपसे कंट्रोल नहीं हो पा रही है तो। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। अब है क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि है how will you help a person who has fainted. अगर किसी को चक्कर आ गए हैं, किसी को मतलब फेंटेड का मतलब है चक्कर आ जाना, बेहोश हो जाना, अगर इस तरह से हो रहा है तो हम उसकी हेल्प कैसे करेंगे। तो पेज नंबर ट्वेंटी सेवन पर ही है, तो मैंने यहाँ पर मीनिंग लिख दिया है। देखिए फेंट्स का मतलब है बेहोश हो गया या फिर चक्कर आ गए, तो ये सब होता है फेंट्स का मतलब। अब आंसर पूरा ही है, देखो यहाँ से यहाँ तक छोटा मोटा लिख सकते हैं। तो if a person faints, अगर किसी को चक्कर आ जाते हैं या बेहोश होकर गिर जाता है तो मेक हिम लाई डाउन, उसको आपने क्या करना है, लिटाना है और उसका सर थोड़ा नीचे की तरफ रखना है। तो lie down with his head at level lower than the body. उसका सिर जो होगा, यानी कि आप देख रहे हो मैंने ऐसे एरो बना रखा है ना, उसको ऐसे झुका देंगे। अगर आप झुका तो कैसे दोगे, उसको चक्कर आ गए हैं तो उसको लिटाना है। और टेबल, टेबल कैसी होनी चाहिए, सर यहाँ होना चाहिए और उसको थोड़ा सा ऐसे स्लाइड करके लिटाएंगे, ऐसे थोड़ा टेढ़ा सा लिटाएंगे, जिससे क्या होगा, उसकी this help the blood to reach his brain faster. तो अगर हम उसको थोड़ा टेढ़ा सा लिटाएंगे ना टेबल पे ऐसे करके, थोड़ा सा ऊपर को ऐसे पैर थोड़े ऊपर और सिर थोड़ा सा नीचे की तरफ होना चाहिए, तो क्या होगा, जो ब्लड होगा वो उसके ब्रेन तक जल्दी जल्दी पहुंचेगा। और वहाँ पर थोड़ा साफ़ सुथरी हवा होनी चाहिए, घुटन नहीं होनी चाहिए। और उसके कपड़ों को थोड़ा सा ढीले कर देंगे, लूजन his cloth, कपड़ों को ढीला कर देंगे और उसके सिर पर, फोरहेड पर हम थोड़ा थोड़ा सा पानी छिड़केंगे और उससे क्या होता है, थोड़ा रिलीफ मिलता है। और इससे क्या होगा, उसको थोड़ा हेल्प मिलेगी और थोड़ा ऑक्सीजन वगैरह सही से ट्रांसफ़र होगा उसकी बॉडी में। तो let the person rest quietly, और उसको आराम से जो है रेस्ट करने दें, क्योंकि चक्कर आ जाते हैं तो आराम से उसको लेटे रहने दें और फिर उसको डॉक्टर के पास लेकर के जाएं। तो ये था इसका कंप्लीट आंसर।
अब है आपके पास में क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें है how will you help a person who has been bitten by an insect. अगर उसको कोई भी कीड़ा काट लेता है तो हम लोग क्या करेंगे? अभी हमने एमसीक्यू में भी करा है, टिक द करेक्ट आंसर्स में भी किया था इसका आंसर। तो यहाँ पर है अगर, अगर if bitten by an insect like a bee और वास्प, बी को वास्प ही कहते हैं, तो अगर हमें कोई भी कीड़ा मकोड़ा काट लेता है, मधुमक्खी काट लेती है, तो हमें क्या करना होगा, वहाँ पर हमें बेकिंग सोडा का वहाँ पर हमें पेस्ट लगाना होगा, या हम वहाँ पर कोई कोल्ड क्रीम लगा सकते हैं उस पार्ट पर, जिससे कि हमें थोड़ा सा रिलीफ महसूस हो। और put some ice on the affected area, अगर हम वहाँ पर आइस रखते हैं तो जो पॉइजन है वो फैलता नहीं है बॉडी में। पर सबसे अच्छा मैंने आपको जो है इसका इलाज बताया है कि आप थोड़ा सा कॉटन में डीजल लेकर उस एरिया पर सिर्फ रख दो, मतलब उस, उस एरिया पर थोड़ी देर रखे रखेंगे तो सही हो जाता है। That's it. अभी ये एक्सरसाइज यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। अगर ये दो क्वेश्चंस आपके स्कूल में करवाए जाते हैं आगे तो इसका भी आंसर बड़ा इजी है। तो आप, your friend get hurt while playing football with your, with you in school, आपके साथ में आपका फ्रेंड जो है वो फुटबॉल खेल रहा था और he has a cut on his knee, और उसके, और उसके जो है कट है उसके नी पर, यानी कि घुटने पर उसके एक कट लगा हुआ है। What should you, what should you do first of all, तो सबसे पहले क्या करोगे, we will give him first aid. तो सबसे पहले तो हम उसको फर्स्ट एड देंगे। फर्स्ट एड का मतलब हुआ कि सबसे पहले हम खुद ही उसका इलाज करेंगे, खुद ही उसको पट्टी वगैरह बांधेंगे, खून वून निकल रहा होगा तो खून रोकने की कोशिश करेंगे, और फिर पट्टी लगाने के बाद में उसको हम डॉक्टर के पास लेकर जा सकते हैं। तो ये रहा इसका कंप्लीट आंसर। अब question number two, last question है, all poisonous chemical should be kept away from eatables in a separate cupboard, why. तो कहते हैं कि यहाँ पर जो भी पॉइजनस जहरीले जहरीले केमिकल्स होंगे उनको हमें दूर दूर रखना चाहिए खानों से, मतलब खाना जो होगा वो दूर रखना है उससे, पॉइजनस केमिकल्स को हमें। तो सेपरेट कपबोर्ड में रखो। सबसे अच्छी बात तो यह है कि उसको आसपास कहीं नहीं रखना चाहिए, मतलब उसको हमें दूर रखना चाहिए अपने आसपास से भी, खाने पीने की चीज़ों से भी सबसे दूर रखना है। क्यों? क्योंकि पॉइजनस केमिकल्स जो होते हैं वो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, और अगर गलती से अगर वो हमारी बॉडी के अंदर एंटर हो जाते हैं ना, if they enter in our body accidentally then what will happen, क्या होगा? Can lead to death also. अब उन पॉइजनस केमिकल्स से हमें इरिटेशन तो बहुत ज़्यादा होगी ही होगी, तो इरिटेशन तो होगी ही, साथ ही साथ कई बार पॉइजनस केमिकल इतने ज़्यादा पॉइजनस होते हैं कि उनसे डेथ भी हो सकती है, तो इसलिए दूर रखना चाहिए। तो ये यहाँ पर आपका पूरे चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स ख़त्म हो जाते हैं। I hope आपको बहुत अच्छा लगा होगा, समझ में भी आया होगा नीट एंड क्लीन तरीके से। अब हम चैप्टर थ्री के बाद चैप्टर फोर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, जो कि चैप्टर फोर का नाम है right clothes to wear. Okay guys, thank you so much, आपने बड़े पेशेंस के साथ में वीडियो को देखा और अच्छा लगेगा, अच्छा लगा है आपको तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। Thank you so much, और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करिएगा।